अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज का जो हमारा 7th का जो टॉपिक है वो है ह्यूमन digestive system, कि ह्यूमंस का जो digestive system होता है कैसा होता है, कौन-कौन से ऑर्गन्स उसमें इन्वॉल्व होते हैं, डाइजेशन किस तरह से होती है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले डाइजेशन की डेफिनेशन की डाइजेशन किसको बोलते हैं। तो डाइजेशन बोलते हैं the process of breakdown of complex components of food into simple soluble molecules या substances, that is called digestion. Digestion उस प्रोसेस को बोलते हैं जिसमें जब हम फूड लेते हैं उसमें डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं जो आपको पता ही है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स वगैरह जो होते हैं वो कम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं। उनको कन्वर्ट करना इनटू सिंपल सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स में या सब्सटेंसेस में, उस प्रोसेस को बोलते हैं डाइजेशन। तो डाइजेस्टिव ट्रैक जो हमारा होता है या digestive system जो हमारा होता है वो स्टार्ट होता है फ्रॉम माउथ। जो हमारा मुंह होता है, माउथ होता है, उससे डाइजेस्टिव ट्रैक हमारा स्टार्ट होता है और एंड्स पे ख़त्म हो जाता है। तो ये पूरी कैनाल जो होती है इसको बोलते हैं एलिमेंट्री कैनाल या गट। तो लॉन्गेस्ट ट्रैक होता है बॉडी के अंदर डाइजेस्टिव ट्रैक हमारा या एलिमेंट्री कैनाल। तो ऑर्गन्स जो इन्वॉल्व होते हैं digestive system में वो होते हैं माउथ या buccal cavity, oesophagus food pipe जिसको बोलते हैं, स्टोमक होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन्स हैं, लार्ज इंटेस्टाइन्स और एनस। इसके साथ साथ सेक्रेटरी ग्लैंड्स भी होते हैं, तो जो सेक्रेट करते हैं different enzymes and juices which help in the process of digestion. जैसे सलाइवरी ग्लैंड होता है हमारे मुंह के अंदर पाया जाता है, वो सेक्रेट करता है सलाइवा, तो सलाइवा में एक एंजाइम पाया जाता है सलाइवरी एमाइलेज। तो इसी तरह जो पेनक्रियास होता है सेक्रेट करता है पैनक्रियाटिक जूस, लिवर जो होता है सेक्रेट करता है बाइल। तो ये सारे जो होते हैं सलाइवरी एमाइलेज या पैनक्रियाटिक जूस या बाइल जूस, ये हेल्प करते हैं डाइजेशन में। तो पहला जो स्टेप होता है डाइजेशन में वो होता है इंजेशन। इंजेशन हो गया सिंपली इनटेक ऑफ फूड, जो हम फूड मुंह के अंदर डालते हैं तो उस स्टेप को बोलते हैं इंजेशन। तो इंजेशन में ये होता है कि जब हम फूड डालते हैं तो वहाँ पे मैकेनिकल ब्रेकडाउन हो जाता है फूड का। हमारे जो दांत होते हैं वो मैस्टिकेट करते हैं इस फूड को, जो ये कम्प्लेक्स फूड होता है इसको बिल्कुल स्मॉलर पीसेस में ये कन्वर्ट करता है। तो <clears throat> यहाँ पे मैकेनिकल ब्रेकडाउन हो जाता है फूड का। सलाइवा जो होता है वाटरी सब्सटेंस हमारे मुंह के अंदर, जब हम कोई चीज़ देखते हैं यम्मी या मज़ेदार चीज़ कोई, तो हमारे मुंह के अंदर पानी जैसा आता है, तो वो पानी जो होता है वो सलाइवा होता है। तो वो सलाइवा मिक्स होता है फूड के साथ, इसको मॉइस्चन करता है। तो इससे ये होता है कि फूड जो होता है आसानी के साथ इसको हम निगल सकते हैं, स्वैलो कर सकते हैं। तो मुंह के अंदर टंग भी पाए जाते हैं, तो टंग पे प्रेजेंट होते हैं टेस्ट बड्स, जिससे ये पता चलता है कि फूड का टेस्ट कैसा है।
तो सलेवरी एमाइलेज जो होता है, जो हम कार्बोहाइड्रेट जो हमारे फ़ूड के अंदर जो न्यूट्रिएंट होता है कार्बोहाइड्रेट, उसमें स्टार्च प्रेजेंट होता है। तो स्टार्च को ब्रेक करता है इनटू शुगर्स। जो सलेवरी एमाइलेज है <clears throat> वो ब्रेक करता है स्टार्च को इनटू शुगर्स। इसका मतलब है कि डाइजेशन जो होती है स्टार्ट होती है माउथ से ही। <clears throat> इसके बाद है इसोफेगस या फ़ूड पाइप। तो फ़ूड पाइप जो होती है एक लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। मैं आपको डायग्राम भी दिखाती हूँ डाइजेस्टिव सिस्टम के। ये ह्यूमंस का हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, माउथ आप देख सकते हो, फिर माउथ के अंदर सलेवरी ग्लैंड होता है और ये लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो होता है ये है इसोफेगस या फूड पाइप। तो यहाँ से ये फूड अब आता है स्टमक में। तो ये स्टमक एक मस्कुलर बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें फूड थोड़ी देर के लिए रहता है। फिर जो ये ऑर्गन आप देख रहे हो इसको बोलते हैं लिवर <clears throat> जो सेक्रेट करता है बाइल। यहाँ पे एक छोटा सा स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं गॉल ब्लेडर, उसमें ये स्टोर रहता है। तो बिल्कुल इस स्टमक के नीचे एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं पेनक्रियास, सेक्रेट करता है पेनक्रियाटिक जूस। फिर होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन जो बहुत लंबे होते हैं लेकिन कॉइलेड फॉर्म में होते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन्स होते हैं जो वाइड होते हैं, रेक्टम होता है और एनस होता है। ये हमारा पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक या डाइजेस्टिव सिस्टम है। तो जो इसोफेगस है या फूड पाइप जो है इसमें मस्कुलर मूवमेंट होती है। ये कंट्रैक्ट और एक्सपेंड होता है ये मसल, जिसकी वजह से ये फूड आहिस्ता आहिस्ता स्टोमक तक पहुंच जाता है। तो इस मूवमेंट को, जो ये मूवमेंट दिखाता है मस्कुलर मूवमेंट इसोफेगस, इसको बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। तो यहाँ से ये फूड अब स्टोमक के अंदर चला गया। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो हमारा जो फेरेंक्स होता है, तो फेरेंक्स यहाँ पे एक छोटा स्ट्रक्चर एक प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस। तो एपिग्लॉटिस का काम ये होता है, it checks the entry of food into trachea, क्योंकि ट्रैकिया और जो इसोफेगस है बिल्कुल साथ साथ होती हैं दोनों पाइप्स। तो ये चेक करता है कि कहीं फूड ट्रैकिया के अंदर ना चला जाए। हुँ? तो ये एपिग्लॉटिस लिड का काम करता है, एक ढक्कन जैसा स्ट्रक्चर होता है। <clears throat> तो यहाँ से हम।